हेलो नियर्स, LawFans में खुश आमदीद। दोस्तों, पहले हमने फर्स्ट चैप्टर जो है वो कंप्लीट कर लिया है the National Highway Safety Ordinance 2000 का। अब चैप्टर नंबर टू से स्टार्ट करते हैं, लाइसेंसिंग। ये सारा चैप्टर licence के बारे में है। सेक्शन नंबर थ्री है Prohibition on driving without licence. Licence के सिवा ड्राइविंग करना ममनू है, उस पर क्या Prohibition है। तो कोई भी शख्स वो रोड व्हीकल या एनिमल ड्रान, जो ऊँट गाड़ी है, बैल गाड़ी है, एनिमल ड्रान, वो national highway पे तब तक नहीं चला सकता जब तक उस बंदे के पास उसके नाम पे ड्राइविंग licence हो स्पेसिफिक क्लास की गाड़ी का। सेक्शन नंबर फोर जो है वो उम्र के बारे में है, कितनी उम्र होनी चाहिए रोड व्हीकल को चलाने के लिए। तो नंबर ए पे है, अगर कोई बंदा जिसकी एज अगर 18 साल है तो वो मोटरसाइकिल या जो मोटर कार है वो चला सकता है। मीन्स जो माइनर है 18 साल से जिसकी उम्र कम है वो मोटरसाइकिल या मोटर कार है वो नहीं चला सकता national highway पे। बी में है वो अगर ट्रांसपोर्ट व्हीकल हो, पब्लिक सर्विस व्हीकल हो या मोटर कार हो या इवन एनिमल ड्रान है तो उसको चलाने के लिए बंदे की जो कम से कम उम्र है वो 21 साल होनी चाहिए, 21 ईयर। तो 18 साल वाला बंदा जस्ट मोटरसाइकिल और मोटर कार चला सकता है, लेकिन उसके अलावा ये transport vehicle, public service vehicle, motor car, animal drawn ये नहीं चला सकता। ये टोटल जो definitions हैं ये पहले हम पढ़ चुके हैं, तो इनको चलाने के लिए 21 साल लाजमी है। नंबर सी में है अपर एज लिमिट क्या है, तो ट्रांसपोर्ट व्हीकल जो 60 ईयर से अबव बंदा है वो नहीं चला सकता। 60 साल तक बंदा गाड़ी चला सकता है, उससे ऊपर वो national highway पे नहीं चला सकता। ये अपर एज लिमिट है। सेक्शन फोर के जो टू नंबर है उसमें ये है कि जो न्यू licence है, फ्रेश जो licence है वो तब तक जो है licence अथॉरिटी, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी वो नहीं देगी जब तक बी फार्म का सर्टिफिकेट जो मेडिकल बोर्ड का चेयरमैन है वो उसको साइन करके आगे ना बढ़ाए। ये उसलिए है दोस्तों क्योंकि मेडिकल फिटनेस एक ड्राइवर के लिए ज़रूरी है, तो इसलिए मेडिकल बोर्ड जो है वो तश्कील दिया गया है, उसको आगे सर्टिफिकेट वो बढ़ाएगा, जो जाकर उसको कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उसको आगे सर्टिफिकेट देगी licence वाला। फिर सेक्शन फोर का जो तीसरा नंबर है वो मेडिकल बोर्ड के बारे में है, जो सेकंड शेड्यूल में स्पेसिफाइड है। वो गवर्नमेंट उसको बनाएगी, मेडिकल बोर्ड को तश्कील देगी। फिर ड्राइवर हजरात जो अप्लाई करेंगे मेडिकल सर्टिफिकेट के लिए तो उनके लिए स्पेसिफिक टेस्ट के लिए मेडिकल बोर्ड खुद उसका जो डेट टाइम उसका तयन करेगी। फिर उस डेट पे एबल्ड लोगों को जो है सर्टिफिकेट दिया जाएगा। उसके बाद जो सेक्शन फाइव है वो वार्न करता है ओनर्स को, व्हीकल्स के ओनर्स को उन ड्राइवर हजरात या उन बंदों को जो है गाड़ी चलाने के लिए ना दें जो सेक्शन थ्री और फोर का जो है उसके कंट्रास्ट में हो, उसके काबिल ना हो। सेक्शन छः में Grant of licence, किस बंदे को जो licence है वो जारी किया जाए, ग्रांट किया जाए, तो इसमें नंबर वन पे जो है ये वो बंदा जो सेक्शन नंबर फोर के मुतरादिफ ना हो, उसमें जो भी चीज़ वाज़ेह है उसके काबिल हो, सेक्शन नंबर फोर से डिसक्वालीफाइड ना हो, तो वो बंदा जो licence के लिए एप्लीकेशन दे सकता है, उसको licence इशू किया जा सकता है। उसके बाद नंबर टू में जो सेम ही बात कही गई है जो नंबर सब सेक्शन वन में है सिक्स की, तो वो हर बंदा जो एलिजिबल है वन के तहत, नंबर वन के तहत, तो वो फॉर्म ए फिल करके उसमें जो टू प्लेसेस पे, दो जगहों पे थंब इम्प्रेशन है, उस पर वो थंब इम्प्रेस करेगा, साइन करेगा और फॉर्म ए में जो भी इंफॉर्मेशन है उसको फिल करके वो जमा कराएगा licence के लिए। उसके बाद सेक्शन छः का जो सब सेक्शन थ्री है वो ये कहता है कि जब एप्लीकेशन दी जाती है ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लिए अप्लाई करने के लिए, licence के लिए जब एप्लीकेशन दी जाती है, तो उसके साथ जो फॉर्म बी है जो chairman of the medical board की तरफ से साइंड है, वो उसके साथ जो है पंच किया जाएगा, उसके साथ दिया जाएगा एप्लीकेशन के साथ। उसके बाद सब सेक्शन फोर में ये कहता है कि जब एप्लीकेशन दी जाती है, licence के लिए अप्लाई किया जाता है, तो उसके साथ साथ जो three recent passport size photograph जो देने हैं एप्लीकेशन के साथ ही, जैसे जो फॉर्म बी है वो देना पड़ेगा, तो ये जो फ़ोटोज़ थ्री हैं, तीन फ़ोटोज़ ये भी देने पड़ेंगे उसके साथ साथ। सब सेक्शन जो पाँच है उसमें ये कहता है कि एप्लीकेशन से या मेडिकल सर्टिफिकेट से ये ज़ाहिर होता है कि बंदे को स्पेसिफिक डिजीज़ है, कोई बीमारी है, जिस वजह से जो पैसेंजर्स हैं उसके लिए ख़तरे का सबब बन सकता है, तो इस कंडीशन में जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है जो licence देती है वो रिफ्यूज़ कर सकती है, इनकार कर सकती है कि भाई हम सॉरी, हम ये licence नहीं दे सकते आपको। अब तो बेचारा मर गया ना, एक ड्राइवर गरीब आदमी, दूसरी बीमारी, अब कहाँ जाए। तो इस कंडीशन में वो रिक्वेस्ट कर सकता है कि मैं दोबारा फिट फिटनेस करें, एनालिसिस करें, या तो आप वो ये भी सबूत दे सकता है कि मैं ड्राइव कर सकता हूँ इस बीमारी होने के बावजूद। तो वो रिक्वेस्ट करेगा, उसकी ड्राइविंग टेस्ट की जाएगी, अगर वो पास करेगा तो फिर चांसेस हैं उसको licence देने की। अब ये होगा कि वो एविडेंस देगा, सबूत देगा, गाड़ी जो है वो ड्राइव करके दिखाएगा, उसके बाद उसको licence दिया जाएगा। लेकिन licence में ये अथॉरिटी स्पेसिफिक उसमें लिखेगी कि भाई इसको ये बीमारी है, लेकिन इसने गाड़ी चलाने की जो टेस्ट है वो पास की है, उसलिए हम इसको licence दे रहे हैं, लेकिन जो बीमारी है वो स्पेसिफिक उसमें रिटर्न होगी licence में। सेक्शन छः उसका सब सेक्शन छः हमें ये बताता है कि किसी भी बंदे को तब तक licence जारी नहीं किया जाएगा जब तक वो सर्टिफिकेशन कंप्लीट ना दे अथॉरिटी को, और जब तक वो कॉम्पिटेंस जो टेस्ट्स हैं वो जब तक पास नहीं करेगा तब तक उसको licence नहीं दिया जाएगा। और उसके सिवा जो न्यू ऑफिशियल वर्जन है हाईवेज एंड motorway कोड का, वो भी उसके पास होना चाहिए। उसके बाद जो सब सेक्शन सात है वो हमें ये बताता है कि जो ड्राइविंग स्किल्स जिस क्लास की गाड़ी के लिए उसने अप्लाई किया है उस सेम क्लास की गाड़ी में ही उसकी जो स्किल्स वो ली जाएंगी। तो ये vehicle classes part four schedule four में मौजूद हैं, जिसके तहत हैवी ट्रांसपोर्ट व्हीकल और लाइट ट्रांसपोर्ट व्हीकल हैं। तो जिसके लिए वो बंदा अप्लाई करेगा वो सेम क्लास की गाड़ी की टेस्ट जो स्किल्स हैं वो भी ली जाएंगी। उसके बाद सब सेक्शन एट में ये कहता है कि किसी भी बंदे को हैवी ट्रांसपोर्ट व्हीकल चलाने के लिए तब तक licence जारी नहीं किया जाएगा जब तक वो बंदा कम से कम तीन साल तक और गाड़ी जो है ट्रांसपोर्ट व्हीकल या मोटरसाइकिल के अलावा जो भी गाड़ियां हैं वो ना चलाई हों। अब सेक्शन छः का जो सब सेक्शन नौ है उसमें ये है कि अब जो भी licence दे दिया गया है हर स्किल पास करने के बाद वो तब तक जारी रहेगा जब तक ये तीन कंडीशंस ना आए। ए है उसमें है कि वो licence तब तक जारी रहेगा जब तक जो सेक्शन फोर है उसके तहत वो बंदा डिस्क्वालीफाइड ना हो, या तो सारी उम्र के लिए या कुछ टाइम के लिए। मिसाल के तौर पे बंदा बीमार हो गया है पाँच साल के लिए या लेट सपोज पाँच मंथ्स के लिए, तो पाँच मंथ्स के लिए जो उसका licence है वो सस्पेंड रहेगा। उसके बाद जो बी है नाइन सब सेक्शन नाइन और सेक्शन छः का जो बी है उसमें ये कहता है कि वो licence उस बंदे के लिए तब तक वैलिड रहेगा जब तक वो बंदा बीमार ना हो या डिसेबल ना हो या ऐसी कोई कंडीशन पैदा हो जाए जिसकी वजह से उस ड्राइवर की तरफ से पब्लिक के लिए जो डेंजर हो, पैसेंजर्स के लिए वो डेंजर साबित हो। और सब सेक्शन नाइन का जो सी पार्ट है उसमें ये है कि जो ए पार्ट है जिसके तहत ये कहा गया है कि उसको डिस्क्वालीफाई किया जाता है किसी बीमारी की वजह से या डिस्क्वाल जो डिसेबल बंदा है उसकी वजह से, तो वो एक साल तक के लिए जो वो वैलिड रहेगा, या तो जो भी टाइम उसमें बताया गया है उस टाइम के तहत या टाइम टू टाइम उसमें जो एक्सटेंशन वो भी की जाती है, या जो भी स्पेसिफाइड टाइम है उसके तहत वो ही चलेगा। नियर्स एंड डियर्स, इस लेक्चर से आपको कुछ ना कुछ मिला है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर कुछ नहीं मिला तो डिसलाइक करें। आने वाली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।